आखिर शाहिद कपूर कौन सी फिल्मों में करना चाहते हैं का डायेक्टिव प्रड्यूसर की कौन सी कहानी आने वाली है ओडियन्स को पसंद वल आपको बता दे बॉलिवूर्ड एक्टर शाहिद कपूर इन दिनों काफी सुर्खियों में चल रहे हैं जहां पर हाली में रिलीज हुई एक्टर के फिल्म तेरी बातों में ऐसा उलजा जिया आडियन्स के बीच काफी जादा दिलों पर तो राज नहीं कर पाई हैं इसे के साथ ही साथ अब यू कह सकते हैं कि शाहिद काफी जादा सिलेक्टिव हो गए हैं जहां पर आए दिन शाह काफी जादा सिलेक्टिव हो गया हूँ अपने फिल्मों को लेकर वेल शाहिद ऐसे कौन से फिल्मों में काम करना चाहते हैं या फिर डाइरेक्टर प्रेडियूसर की कौन सी कहानी उनके दिल को छू रही है आज जानते हैं इस वीडियो में हेलो एंड वेलकम मैं हूँ अर और आप देख रहे हैं बजू का रिव्यूस वेल आपको बता दे डिजिटल प्लैटफॉर्म पर रिलीज हुई वेब सीरीज फर्जी शाहिद कपूर की थी जहां पर उन्होंने फर्जी के दौरान अपने करोरों फैंस के दिलों में जगा बना ली थी फर्जी की कहानी भी कुछ इस तरीके से थी जहां पर डायरेक्टर प्रड्यूसर की मैनत साफ साफ बतार वेब सीरीज में नजर आ रही थी इसे के साथ ही साथ शाहिद सिलेक्टिव हो गए हैं अपनी अपकमिंग फिल्मों और वेब सीरीज को लेकर वेल शाहिद कपूर की फिल्म या फिर प्लाटफॉर्म पर रिलीज हुई थी उसके बाद से शाहिद कपूर के नए अंदाज नए लुक को देकर उनके फैंस काफी ज़्यादा उन्हें पसंद करने लगे थे लेकिन अब तेरी बातों में ऐसा ओलजा जिया के बाद शाहिद कपूर ने फिर से कहा जाए तो अपन पसनालेटी डाउन कर ली है वेल फर्जी के सक्सेस होने के बाद से ओडियंस ने फर्जी टू का भी डिमांड करना चालू कर दिया है डाइरेक्टर क्रिश्णा और राज लगता है ओडियंस की सुनली है इसी के साथ ही साथ फर्जी टू साल दो हजार पच्चीस में OTT प्ल नजर आने वाली है राशी खन्ना ने थोड़े दिन पहले ही शोशल मेडिया पर इस बात की हिंट दी थी कि फर्जी टू भी जल्द ही OTT प्लैटफॉर्म पर आने वाला है जिसको लेकर काफी जादा बज नजर आ रहा है वेल ये बात तो रही शाहिद कपूर और राशी ख दिया गया है कि वीजय सेतू पती विलन के रोल में नजर आ सकते हैं वेल बात करें डायरेक्टर और प्रडूसर की कहानी को लेकर तो उन्होंने यही कहा है कि फर्जी टू को लेकर अभी काफी जादा टाइम लगने वाला है इसे के साथ ही साथ उनके पास कई ऐसे अपकमि वेब सीरीज है जिसको लेकर वो जल्दी OTT प्लैटफॉर्म पर उतरने वाले हैं इसमें एक वेब सीरीज यह भी शामिल है The Family Man 3 वेल यह देखना काफे इंटरस्टिंग रहने वाला है कि कृष्ण और राज की कौन सी कहानी को ओडियंस ने सबसे ज़्यादा पसंद किया है वेल फरजी टू के लिए आप कितने एकसाइटेड है कमेंट बॉक्स में बताना हमें ना भूले आगे की लेटिस्ट अपडेट के लिए बने रहे है बजू का रिव्यूज के साथ